हेलो फ्रेंड्स, हम लोग फॉर्मूले सारे कर चुके थे, क्वेश्चन कर रहे हैं अपन लोग फिजिकल के, ठीक है। पहला क्वेश्चन है बोहर मॉडल का है, उसमें इलेक्ट्रॉन जंप करता है वन से लेकर के थ्री में, तो एनर्जी एब्जॉर्ब विल बी, तो वन अपन ने एनर्जी की वैल्यूज़ लिखी थी E one, E two, E three, अलग अलग E four, E five, E six तक, और वो एनर्जी की वैल्यू आपको याद भी डायरेक्ट होनी चाहिए, ठीक है। अपन अभी ई वन की लिखेंगे माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स और माइनस थ्री पॉइंट फोर और माइनस वन पॉइंट फाइव वन, ठीक है। तो वन पॉइंट फाइव वन हो गया, माइनस पॉइंट एट फाइव होता है यहाँ पे, ओके। फोर तक लिख दिया, आज फोर तक याद कर लो, कल फाइव सिक्स याद कर लेना। अब यहाँ बोल रहा है वन से थ्री में जंप कर रहा है, ओके। वन से थ्री में जंप करेगा तो एनर्जी का गैप कितना आएगा, डेल्टा ई, वो माइनस कर दो इसमें से, और इनका जो डिफरेंस आएगा वो हमेशा पॉजिटिव लेना है। मैं ये बात आपको बहुत बार बता चुका हूँ हर क्वेश्चन में, ठीक है। तो इनका एनर्जी गैप जो है वो क्या लेना है आपको, पॉजिटिव लेना है। एनर्जी गैप हमेशा पॉजिटिव लेना है। तो 13.6 में से सिंपल आप 13.6 में से आप कितना घटाओगे, आप माइनस कर दोगे 1.51, तो आपके पास में आ जाएगा एनर्जी का गैप 12 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। आ गई एनर्जी। अब देखो 12 एनर्जी 12 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ गई है एनर्जी। आपको एनर्जी ही पता करनी थी, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है, अपने को चाहिए अर्ग में, तो अपन पहले इसको जूल में बदलते हैं। जूल में बदलने के लिए इलेक्ट्रॉन वोल्ट की वैल्यू रखेंगे बारह into one point six into ten power minus nineteen. जो इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है ना, वही इसका आपका वैल्यू होता है, आ, मतलब इसका 1.6, ठीक है। तो इसको मल्टीप्लाई करोगे तो यह जाएगा कुछ बीस, बीस इंटू दस की पावर, मतलब कि बारह दूना कितना, मतलब इस, इसका आंसर आएगा अप्रोक्स बीस, कर सकते हो, सोलह दूना बत्तीस, सोलह एकम सोलह और तैंतीस, ऐसे कुछ करके आप बीस आ जाएगा आंसर, बीस इंटू दस की पावर माइनस उन्नीस। ये आ गया एनर्जी किसमें, जूल में। अब एक जूल बराबर होते हैं दस की पावर सात अर्ग होता है, तो जूल की जगह क्या रखोगे आप, डेल्टा ई इक्वल्स टू बीस इंटू दस की पावर माइनस उन्नीस इंटू जूल की जगह रखोगे दस की पावर सात अर्ग। अब ये कितना हो जाएगा, बीस इंटू दस की पावर माइनस बारह होगा सॉल्व करने पे। तो इसको अगर लिखोगे तो दो इंटू दस की पावर माइनस ग्यारह नहीं लिख सकते क्या, पॉइंट यहाँ लगाओगे तो दो इंटू दस की पावर माइनस ग्यारह, कौन सा ऑप्शन, सी वाला। अगला क्वेश्चन है, पेन चेंज कर लेते हैं। रेडियस हाइड्रोजन एटम की ग्राउंड स्टेट में इतनी होती है, ग्राउंड का मतलब होता है एन बराबर वन की। लिथियम की रेडियस अपने को पूछ रहा है, तो रेडियस का फॉर्मूला क्या होता है, रेडियस का फॉर्मूला होता है, आपने पढ़ा होगा, R equal to zero point five two nine या five three N square upon Z होता है। ये फर्स्ट ऑर्बिटल की होती है हाइड्रोजन की। अगर किसी और की निकालनी है तो इसमें मल्टीप्लाई कर दो जीरो पॉइंट फाइव थ्री, और एन बराबर कितने में निकालना है, सिमिलर स्टेट, मतलब एन बराबर एक में ही निकालना है इसका भी, तो एक का स्क्वायर अपॉन जेड। लिथियम के लिए कितना है, तीन, तो तीन से डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा, तीन एकम तीन, पीछे बच जाएंगे दो, सात या इक्कीस एंगस्ट्रॉम। आसान फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं, सिंपल। अब एंथ और एनर्जी कितनी होती है, तो इतने आसान आसान क्वेश्चन आ रहे हैं आपके पास में, तो अब आपको करना ही पड़ेगा। डायरेक्ट फॉर्मूला ही पूछ लिया आपने तेईस नंबर क्वेश्चन में। तो एनर्जी तो कितनी होती है, minus thirteen point six upon N square होती है, और उसके अलग अलग ऑर्बिटल में अपन वैल्यू भी रट लिए हैं, तो minus thirteen point six upon N square आएगा। माइनस नहीं लिखा है तो कोई दिक्कत नहीं, पर यहाँ नीचे इसमें एन फोर लिखा है, इसमें एन क्यूब लिखा है, इसमें एन लिखा है, इतना आसान क्वेश्चन। बोलता है स्पेक्ट्रम ऑफ हीलियम, हीलियम के स्पेक्ट्रम किस किसके स्पेक्ट्रम के बराबर होगा, तो स्पेक्ट्रम बराबर होने के लिए इलेक्ट्रॉन बराबर होना जरूरी है। हीलियम में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो। अब देख लो दो इलेक्ट्रॉन किसमें होंगे, लिथियम प्लस में। ओके, अगला बोलता है R is the radius of first orbit, radius of nth orbital. तो आर आर एंथ ऑर्बिट में क्या होता है, zero point five two nine N square upon Z. अब इसको फर्स्ट ऑर्बिटल की बोल दोगे तो आर एन इक्वल टू क्या हो जाएगा, R into N square upon Z. भाई फर्स्ट ऑर्बिटल की फाइव टू नाइन होता है, उसको आर बोल रहा है ये, तो उसकी जगह आर रख दिया मैंने फाइव टू नाइन की जगह, तो आर एन क्या हो गया, आर इंटू एन स्क्वायर. बस डायरेक्ट फॉर्मूला ही तो पूछा है इसने भी। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन एटम है उसमें de Broglie wavelength second Bohr orbital की कितनी होगी। हाइड्रोजन एटम के लिए de Broglie wavelength of an electron in second Bohr orbital, de Broglie wavelength अपने को पता करनी है। तो two pi R equals to N lambda एक ऐसी इक्वेशन होती है, आपको पता हो तो, ठीक है। तो टू पाई आर यहाँ पे किस क्या रखनी है, सेकेंड ऑर्बिटल की रखनी है, ठीक है। तो सेकेंड ऑर्बिटल की रेडियस कितनी होती है, जी रेडियस होती है zero point five three into N square, यही वाला फॉर्मूला। एन स्क्वायर मतलब कितना, दो का स्क्वायर, क्योंकि सेकेंड ऑर्बिटल में दो का स्क्वायर अपॉन जेड हाइड्रोजन के लिए one equals to N, N मतलब वापिस फिर से वही एन की वैल्यू कितनी रखोगे, दो, और लेमडा। तो यहाँ से आपका लेमडा निकल के आ जाएगा, और वो लेमडा आएगा आपका पाई की टर्म में ही रखना है, तो यहाँ से हो जाएगा दो से ये दो कट जाएगा, चार पंजे बीस करीब कितना आ रहा है? चार इंटू चार तिया बारह और चार पंजे बीस और एक एक इक्कीस, दो नंबर के बाद पॉइंट, और ये लैम्डा आ गया आपका, और ये एंगस्ट्रम में, लेकिन अपने को किसमें चाहिए? पिकोमीटर में। पाई अभी का अभी साथ में ही है तो पाई को साथ में रखो। पिकोमीटर का मतलब होता है दस की पावर माइनस दो और ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। पिको पावर पावर एंगस्ट्रम का मतलब होता है दस की पावर माइनस दस, तो इसकी जगह दस की पावर माइनस दस लिख देंगे। अब दस की पावर माइनस बारह को पिकोमीटर लिख देंगे, लिखेंगे, और तो ये हो जाएगा two point one two in pi upon दस की पावर माइनस दो इंटू दस की पावर माइनस बारह, और उसको लिख देंगे अपन लोग पिकोमीटर, ठीक है। फिर ये दस की पावर माइनस दो ऊपर आ जाएगा तो कितना हो जाएगा? दो सौ बारह पाई पिकोमीटर। ये रहा आंसर, आसान है, फॉर्मूला बेस्ड सिंपल। अगला सत्ताईसवां क्वेश्चन, एम दे दिया है, वी दे दिया है, वेवलेंथ पूछ रहा है, तो लैम्डा बराबर एच अपॉन एम वी नहीं होता है क्या? होता तो है। Six point six into ten power minus thirty four upon mass point six six into velocity hundred, तो हंड्रेड को मल्टीप्लाई करोगे तो ये सिक्सटी सिक्स हो जाएगा, सिक्सटी सिक्स से सिक्स पॉइंट सिक्स कट जाएगा तो कितना बच जाएगा? दस की पावर माइनस थर्टी फाइव, क्योंकि यहाँ पॉइंट दो नंबर के बाद में था, यहाँ पॉइंट एक नंबर के बाद में था, तो चौंतीस और एक पैंतीस हो जाएगा। आसान। अगला बोलता अनसर्टिनिटी प्रिंसिपल। अब अनसर्टिनिटी प्रिंसिपल क्या होता है? M into delta V into delta X equals to H upon four pi, यही तो होता है अनसर्टिनिटी प्रिंसिपल। अब क्या बोल रहा है? पोजीशन और मोमेंटम में अनसर्टिनिटी इक्वल है, तो वेलोसिटी में कितनी होगी? तो एम इंटू वेलोसिटी, अब इसको भी वेलोसिटी लिख सकते हैं, डेल्टा एक्स को भी, क्यों? क्योंकि दोनों में बराबर है, दोनों की अनसर्टिनिटी बराबर है, तो बराबर है तो लिख दो। तो delta V square equals to H upon four pi M, तो डेल्टा वी बराबर क्या हो जाएगा? अंडर रूट एच, और ये फोर है तो फोर क्या इसका इधर अंडर रूट लगा दोगे आप, तो एच अपॉन पाई एम तो अंदर रह जाएगा और ये वन अपॉन टू बाहर आ जाएगा, फोर है जो, तो टू ये ऑप्शन आ जाएगा आपके पास में, ठीक है। अगला है measurement of electron is position is associated with, मतलब मोमेंटम का डेल्टा पी दे दिया अपने को, अनसर्टिनिटी वाला ही है, साफ लग रहा है, दस की पावर माइनस अठारह, सी जी एस में दिया है, सी जी एस में ही पूछ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। वेलोसिटी में अनसर्टिनिटी कितनी होगी?
ठीक है, अब ये क्वेश्चन बहुत आसान हो गया क्योंकि आपको पता है P बराबर m into we होता है। P अपने को दिया है दस की पावर माइनस अठारह, वी अपने से पूछ रहा है और m अपने को इलेक्ट्रॉन का पता होता है नौ पॉइंट एक इंटू दस की पावर माइनस इकतीस इंटू we. तो वी बराबर कितना हो जाएगा, दस की पावर माइनस अठारह अपॉन नौ पॉइंट एक इंटू दस की पावर माइनस इकतीस। ठीक है, पावर में ही सॉल्व कर दो, नीचे नौ है ना, नौ को दस मान लो, दस मान लोगे तो कितना हो जाएगा, नीचे हो जाएगा दस की पावर माइनस तीस हो जाएगा, होगा दस की पावर माइनस तीस ऊपर आएगा तो प्लस का हो जाएगा। ठीक है, दस की पावर तीस ऊपर का प्लस का, पहले माइनस का ऊपर था अठारह था, तो उसमें से कम करोगे तो दस की पावर कितना आएगा, बारह कुछ आएगा। ठीक है, और कुछ वो डिवाइड अपने राउंड फिगर किया उसको हटा दो तो आसानी से आपका आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन का मास इतना है, प्लांक कांस्टेंट इतना है, अनसर्टिनिटी बतानी है वेलोसिटी में, अगर पोजीशन में इतनी अनसर्टिनिटी है तो सिंपल सी बात है, m into delta V into delta x equals to h upon four pi. ठीक है, एच अपॉन फोर पाई की वैल्यू अगर आप रट सकते हो तो डायरेक्ट याद रख लो, one by two into ten power minus thirty four कितना होता है न्यूमेरिकल के लिए, one by two into ten power minus thirty four, ये एच अपॉन फोर पाई की वैल्यू होती है अगर आप रट सको तो। तो अपने को चाहिए डेल्टा we, तो हो जाएगा दस की पावर माइनस चौंतीस बटे दो, ये तो पहले था, एम इसके डिवाइड में और जाएगा नौ पॉइंट एक इंटू दस की पावर माइनस इकतीस, और एक्स, एक्स भी आ जाएगा कितना, पॉइंट वन एंगस्ट्रम, तो पॉइंट वन और एंगस्ट्रम मतलब दस की पावर माइनस दस। ये देखिए इकतीस से ये चला जाएगा तो कितना बचेगा ऊपर, माइनस का तीन, दस की पावर माइनस तीन, और ये दस की पावर जो है ना, दस की पावर माइनस दस ऊपर जाती प्लस का हो जाएगा, तो ऊपर कितनी हो जाएगी, दस की पावर सात हो जाएगी, हो गई। और नीचे आप मल्टीप्लाई करो तो कितना हो गया, नौ दूनी अठारह, अठारह इंटू पॉइंट वन कितना हो गया, one point eight. One point eight को आप क्या लिख सकते हो, दो लिख सकते हो, तो दस की पावर सात बटे दो। अब one by two, one by two को आप क्या लिख सकते हो, point five, point five into दस की पावर सात, तो फाइव इंटू दस की पावर सिक्स। कितनी आसानी से कैलकुलेशन हो गई। थोड़ा बहुत राउंड फिगर किया, वन पॉइंट एट को फाइव टू लिख दिया, तो थोड़ा बहुत यहाँ पे भी आंसर में वेरिएशन आएगा ना, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मुझे पता लग रहा था ऑप्शन से कि चेंजेस सिर्फ पावर का है, तो मैंने सॉल्व कर लिया। चलो पेन चेंज करते हैं, काफ़ी टाइम से इसी पेन का यूज़ कर रहे थे। अनसर्टिनिटी इन मोमेंटम, अब ये क्वेश्चन देखो, सिंपल सी बात है, मोमेंटम का दे दिया आपको डायरेक्ट, तो delta P into delta x equals to h upon four pi. H upon four pi की वैल्यू डायरेक्ट आप बोले कि मैं याद कर लूँगा, तो मैंने कहा अच्छी बात है कर लो। तो अपने से पूछा डेल्टा एक्स है और डेल्टा पी दिया है, तो डेल्टा एक्स बराबर क्या हो जाएगा, दस की पावर माइनस चौंतीस बटे दो पहले से था, डिवाइड में डेल्टा we delta P और आ गया, कितना है दस की पावर माइनस पाँच, वन बाई टू यानी कि कितना हो जाएगा पॉइंट फाइव इंटू दस की पावर माइनस कितना हो जाएगा उनतीस होगा, और पाँच लिखोगे इसको तो पाँच इंटू दस की पावर माइनस तीस हो जाएगा। क्वेश्चन कैलकुलेशन कहाँ हार्ड है, करो तो सही, आप शुरू तो करो।
चलो फिर से पेन चेंज करते हैं। अगला question, de Broglie wavelength particle का कितना होगा? मास और वेलोसिटी दिया है तो लैम्डा बराबर H upon M V. H कितना होता है? Six point six three into ten power minus thirty four upon mass कितना होता है? वन ग्राम, यानी दस की पावर माइनस तीन किलो के जी। वेलोसिटी सौ, मल्टीप्लाई करोगे नीचे कितना आएगा? दस की पावर माइनस एक कट जाएगा, तो आंसर कितना रहा? Six point six into ten power minus thirty three, third option. आसान। अगला question, the position of both electron and helium known as, अब ये थोड़ा सा अच्छा सा क्वेश्चन हो सकता है, देखते हैं इसको, ट्राई करते हैं अपन एक बार, ठीक है। बोलता है the position of an electron and helium atom known as within one nanometre. Delta X को पता लगा दिया उसने और इतना है लगाया है कि वन नैनोमीटर है। Further the momentum of electron is known within, इसने डेल्टा पी भी पता लगा दिया। वाह रे भले आदमी, पाँच इंटू दस की पावर माइनस छब्बीस। अब अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल तो यही बोलता है ना कि आप नहीं पता लगा सकते दोनों चीज़ें साथ में, ठीक है। क्या बोल रहा है अब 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 आप बातें बातें करते हैं, ठीक है। Position of both electron and helium atom is इतना, ये इलेक्ट्रॉन का भी यही पोजीशन है और हीलियम का भी यही पोजीशन है, ठीक है। और ये डेल्टा पी किसका दिया है? फर्दर मोमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन का दिया है। और डेल्टा पी पूछ रहा है अब आपसे किसका? हीलियम का। तो आसान बात है, हीलियम के लिए फॉर्मूला लगाओ ना, इलेक्ट्रॉन तो कंफ्यूज करने के लिए दिया आपने को। या फिर अपन ये बोल सकते हैं delta X into delta P, ये किसके लिए? हीलियम के लिए। कितना आएगा? एच अपॉन फोर पाई, और इतना का इतना ही आएगा delta X into delta P किसके लिए? इलेक्ट्रॉन के लिए, वो भी कितना आएगा? Ten power minus thirty four. दोनों की value ten power minus thirty four है, दोनों को बराबर कर दो, कर सकते हैं ना भाई। इसकी वैल्यू भी इलेक्ट्रॉन वाले हीलियम वाले की भी कितनी आएगी? एच अपॉन फोर पाई, और इलेक्ट्रॉन वाले की भी कितनी आएगी? एच अपॉन फोर पाई। मतलब एक्स इंटू पी का जो मल्टीप्लाई है वो कांस्टेंट है, मतलब X one into P one equal to X two into P two. अच्छा क्वेश्चन था, ऐसा क्वेश्चन आपको कहीं नहीं मिलेगा। X one into P one बराबर X two into P two, okay. चलो एक्स वन और एक्स वन की वैल्यू अपन रखते हैं, कितनी है? One nanometre, one nanometre, nanometre को मीटर में बदल लेते हैं, दस की पावर माइनस नौ। पी वन इलेक्ट्रॉन का कितना है? पाँच इंटू दस की पावर माइनस छब्बीस इक्वल्स टू वापिस एक्स टू कितना है? एक नैनोमीटर।
इंटू पी टू पता करना है। अरे ये तो कट गया, वही आंसर आ गया, पाँच इंटू दस की पावर माइनस छब्बीस। आसान तो था लेकिन थोड़ा वो दिमाग लगाना था। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट, अभी तक का अनसर्टिनिटी प्रिंसिपल पे सबसे हार्ड क्वेश्चन यही है, ठीक है। इसने बोला है कि मास इतना है, वेलोसिटी इतना है और वेलोसिटी में इतनी एक्यूरेसी है। वी दिया है अपने को तीन इंटू दस की पावर चार, ठीक है, सीजीएस में दिया है, सीजीएस में पूछ रहा, कोई दिक्कत नहीं, चेंज नहीं करना है। अब वी दिया है, अब डेल्टा we के लिए उसने परसेंटेज दिया है, तो इस दस की इसका इतना परसेंट, ये अनसर्टिनिटी है। परसेंटेज जब भी देना तो वेलोसिटी जितनी दी उसका वो परसेंटेज निकाल दो, तो जितना परसेंट अपॉन सौ, तो ये हो जाएगा दस की power minus zero point zero one को दस की पावर माइनस कितने लिखोगे, तीन, और ये ऊपर आके दस की पावर माइनस पाँच हो जाएगा, तो डेल्टा we कितना आ गया आपके पास में, जीरो पॉइंट थ्री आ गया। इसको सॉल्व करने के बाद में आया कि नहीं आया, आराम से आप कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, जीरो पॉइंट थ्री होगा, मल्टीप्लाई भी कर सकते हो आसानी से। अब आपको पता है फॉर्मूला क्या होता है, ये जीरो पॉइंट थ्री क्या है, मीटर पर सेकेंड, अब इसको सेंटीमीटर पर सेकेंड है, ठीक है, तो सेंटीमीटर को मीटर में बदल देता कि अपना आंसर फटाफट आएगा यार, क्योंकि अपन वो one by two into minus thirty four formula use करते हैं। तो मीटर को सेंटी सेंटीमीटर को मीटर में बदलेंगे कितना हो जाएगा, पॉइंट थ्री अपॉन हंड्रेड, ये आ गया मीटर पर सेकेंड हो गया। इसको लिख देते हैं तीन इंटू दस की पावर माइनस तीन, दस की पावर माइनस दो तो सौ नीचे वाला ऊपर आया तब, और एक पॉइंट हटाया तब। अब फॉर्मूला लगाते हैं अपन कौन सा, गुलाबी सा, delta X into delta M del M delta V equals to one by two into ten power minus thirty four. ये one by two into ten power minus thirty four क्या है, ये आपकी वैल्यू है उसकी। तो डेल्टा एक्स की वैल्यू अपने को पता करनी है, तो एम और वी को इस डिवाइड में भेज देंगे, दस की पावर माइनस चौंतीस ऊपर, दो पहले नीचे था, तीन इंटू दस की पावर माइनस तीन और आ गया, और मास और आ जाएगा, कितना मास, कौन है ये, इलेक्ट्रॉन है, कितना मास होता है, नौ पॉइंट एक इंटू दस की पावर माइनस इकतीस होता है। इकतीस और तीन कितने हो गए, चौंतीस, ये तो आपस में कट गए, कट गए। नीचे कितना हुआ, तीन दूनी छः, और छः इंटू नौ कितने हो गए, चौवन हो गए। तो एक बटे चौवन मीटर। अपने को आंसर सेंटीमीटर में देना है तो ऊपर सौ से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। अब नीचे चौवन है तो दो से हल्का सा कम आएगा, हल्का सा कम मतलब सी ऑप्शन। आसान तो है कैलकुलेशन, ठीक है। हेलो हेलो हेलो, हाँ कौन, हाँ हेलो कौन, ओके।